आया था। इस इंडिया में इलेक्शंस हो चुके थे जिसके बारे में हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। और इन इलेक्शंस में मुस्लिम 19 ये General Election 1945-46 में हुए थे और इन इलेक्शंस में मुस्लिम्स ने मेजॉरिटी में, अक्सरियत में उन्होंने कामयाबी हासिल की थी। ब्रिटिशर्स को जंग अज़ीम दोम यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के प्रॉब्लम्स का जहाँ पर सामना था, वहीं पर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के ख़ात्मे पर भी कुछ अलग तरह के मसाइल हिंदुस्तान के अंदर उनके सामने आए। जंग शुरू होते वक्त इंडियंस के साथ जो वादे किए गए थे, उनको पूरा करने का ख्याल उनके लिए गहरी फ़िक्र का मौजब भी बन गई थी। ब्रिटिश में लॉर्ड एटली वजारत उज़्मा पर फायज़ हो गए थे। इंडिया के पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए तजावीज़ तैयार करने और इंडिया के पॉलिटिकल हालात का करीब से जायज़ा लेने के लिए लॉर्ड एटली ने ब्रिटिशर मरकज़ी सतह पर वज़रा का मिशन तैयार किया, जिसका नाम रखा गया था कैबिनेट मिशन रखा गया। इस मिशन के थ्री मेंबर्स थे, जिनमें सबसे पहला मेंबर जो था वो था लॉर्ड पैथिक लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, यानी कि और और ये वज़ीर हिंद था। दूसरे नंबर पे जो मेंबर था उसका नाम था सर स्टेफर्ड क्रिप्स, और ये सदर तजारत तजारत बोर्ड का था। उसके बाद थर्ड मेंबर जो था वो था एवी अलेक्जेंडर, जो कि फर्स्ट लॉर्ड ऑफ नेवी था। ये मेंबर्स जो थे ये हिंदुस्तान भेजे गए थे, जो कि यहाँ पे हिंदुस्तान के लीडरों से मिलने के लिए, जिसमें कांग्रेस के मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और गांधी शामिल थे और मुस्लिम लीग की तरफ से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना शामिल थे और मुस्लिम लीग की नुमाइंदगी मुसलमानों की तरफ से कर रहे थे। अब ये थ्री मेंबर्स जो थे 15 मार्च 1946 को लॉर्ड एटली ने बरतानवी पार्लियामेंट में तकरीर करते हुए कहा कि हमें राइट्स ऑफ माइनॉरिटीज़ का पूरा पूरा ख्याल है और मिनॉरिटीज़ को बिला खौफ ख़तर अपनी ज़िंदगियों को गुजारना चाहिए, ये उनका हक है। लेकिन किसी मिनॉरिटी को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो मेजॉरिटी के राह में कोई रुकावट का बायस बने उसकी तरक्की की राह में। इसका जवाब दो दिन के बाद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इंडिया में दिया और फरमाया कि ब्रिटिशर्स का ये ख्याल है कि बर्रे में मुसलमान अभी भी मिनॉरिटीज़ में हैं और अपनी फ्रीडम के हुसूल के लिए मेजॉरिटी की राह में रुकावट बन रही है, तो ये ब्रिटिशर्स की बहुत बड़ी भूल है।
मुस्लिम्स कायद ने फरमाया, मुस्लिम्स ऐसी स्टेट की डिमांड कर रही है जिसमें वो मेजॉरिटी की हैसियत रखती है। लॉर्ड एटली के इस बयान से कांग्रेस के वुज़रा या कांग्रेस में खुशी की लहर दौड़ गई और कांग्रेस का कहना ये था कि कैबिनेट मिशन को पहले से ही इस बात का एहसास है कि मुस्लिम लीग बेजा तौर पर इंडिया की पॉलिटिक्स को ख़राब कर रही है। लेकिन ब्रिटिशर्स का कायम किया हुआ मिशन और कांग्रेस के बनाए गए इकदाम ने बाद में ख़ुद ही इस बात पर कायल हो गए थे कि इंडिया मुस्लिम को अलग, इंडियन जो मुस्लिम्स हैं उनको अलग स्टेट या गवर्नमेंट मिलनी चाहिए। कैबिनेट मिशन के मेंबर्स 24 मार्च 1946 को दिल्ली पहुँचे। इस वक्त ने सबसे पहले लॉर्ड वेवल वायसराय हिंद से मुलाकात की। वायसराय के वायसराय बाद में वायसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर्स और फिर तमाम प्रोविजनल गवर्नर से बातचीत की। इसके बाद इंडिया के तमाम सियासी पार्टियों के लीडर्स, सियासी पार्टियों के लीडर्स और प्रोविजनल मिनिस्टर्स और अपोजिशन लीडर्स के नज़रियात कांग्रेस और मुसलमानों के साथ साथ किसी नुक्ता मुफाहमत तक पहुँचने की कोशिशें उन्होंने शुरू कर दी थी। थर्ड अप्रैल 1946 को इस मिशन ने सबसे पहले गांधी से मुलाकात की। मिस्टर गांधी ने कोशिश की कि वो साबित करें कि there is one nation in subcontinent and that is only and only Congress, जिसमें हिंदुस्तान के तमाम अकवाम के नुमाइंदे शामिल हैं। उनका कहना क्या था कि कांग्रेस एक ऐसी जमात है जिसमें तमाम अकवाम के मेंबर्स, नुमाइंदे इसके अंदर शामिल है और यही जमात पूरे हिंदुस्तान के अवाम की नुमाइंदगी करती है। इस तरह गांधी ने वन नेशन का राग शुरू कर दिया था। वन नेशन की बात पर वफ्द को कायल करना चाहता था और मुल्क को डिवाइड होने से बचाना चाहता था। उसका कहना था, मुल्क को बिल्कुल भी किसी भी सूरत में हम डिवाइड नहीं होने देंगे। अगर कोई हुकूमत तश्कील की भी जाए तो इसमें तमाम अकवाम और मज़ाहिब को मुतनासिब नुमाइंदगी भी दी जाएगी। कांग्रेस के ख़याल को जानने के बाद काबीना ने 14 अप्रैल 1946 को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से मुलाकात की। इस मुलाकात में कायद आज़म ने मिशन पर तश्कील, पाकिस्तान की ज़रूरत और अहमियत को नहायत वाज़ेह अल्फाज में पेश किया।
कायद आज़म मोहम्मद जिन्ना ने फरमाया, चंद्रगुप्त के ज़माने से लेकर आज तक सब कॉन्टिनेंट के अंदर एक हुकूमत कायम नहीं हो सकती, हो सकी। ब्रिटिशर्स आए तो उन्होंने सब कॉन्टिनेंट की आज़ाद रियासतों की खुद मुख्तारी को कतई तौर पर नहीं छोड़ा। और उन्होंने क्या किया कि इंडिया के अंदर बेतहाशा राजे, महाराजे और नवाब जो हुकूमत करते रहे और अपनी अपनी रियासतों पर अपने अपने नाम का वो सिक्का भी चलाते रहे और सब रियासतें ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ नहीं थी। उनका कहना यह था, कायज़म का कहना यह था कि कोई रियासत भी जो कि अपनी हुकूमतें सब कॉन्टिनेंट के अंदर यानी कि प्रिंसली स्टेट्स जो चला रहे थे, वो कोई भी ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ नहीं थे, मगर वो सब जुदागाना हैसियत ज़रूर रखते थे। 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपने मंसूबे का ऐलान कर दिया। इसको कैबिनेट मिशन प्लान का नाम भी दिया जाता है। मिशन ने मुस्लिम लीग के नुक्ता नज़र और डिमांड ऑफ़ पाकिस्तान को मुख्तलिफ़ पहलुओं से जांचा और वफ्द को मुसलमानों का ख्याल भी है और जानता है। ये मिशन का कहना था कि वफ्द को मुसलमानों का भी ख्याल है और वो जानता है कि मुसलमानान हिंद यानी कि हिंदुस्तान के अंदर रहने वाले मुसलमान हिंदुओं के मेजॉरिटी के गलबे को कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। और उनका कहना यह था कि वफ्द ये भी जानता है कि दस्तावेज़ दस्तावेज़ी तहफ़्फ़ुज़ात इनके खौफ और ख़तर को दूर नहीं कर सकते। इस तमाम हकीकत के बावजूद उनका कहना यह था कि हम ये तमाम बातें जानते हैं, लेकिन इसके बावजूद हम मुल्क को तकसीम करना हमारे लिए बहुत मुश्किल है। अगर हम पंजाब और पाकिस्तान, पंजाब और बंगाल को पाकिस्तान से सेपरेट कर दे तो ये बहुत छोटा सा मुल्क रह जाएगा और बहुत कमज़ोर होगा। इसके बाद कैबिनेट मिशन ने खुद अपनी तजावीज़ पेश करने का फ़ैसला कर लिया। उसने कहा कि हिंदुस्तान के क़याम सूबों को तीन हिस्सों में, तीन ग्रुपों में तकसीम कर दिया जाएगा। नंबर एक ये कि पंजाब, सरहद, सिंध और बलूचिस्तान। नंबर दो, बंगाल और आसाम। नंबर तीन, बाकी मांदा नुमाइंदा नुमाइ, बाकी मांदा तमाम हिंदुस्तानी सूबे। ये तीन हिस्सों में उसने इसे तकसीम कर दिया था। क्लास फिर से आप गौर से सुने। हिंदुस्तान के क़याम सूबों को तीन ग्रुपों में तकसीम कर दिया था। पहला ग्रुप था पंजाब, सरहद पंजाब, सरहद, सिंध और बलूचिस्तान। इसको एक सूबा एक हिस्सा, बंगाल और असम को दूसरा और थर्ड लेवल पे उन्होंने रखा। जितने भी बाकी हिंदुस्तान के बाकी सूबे रह जाते हैं, उनको सबको एक अलग जगह दी गई, तरतीब दी गई, ग्रुप बनाया गया। हर ग्रुप को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक फेडरेशन इख्तियार करने का हक हासिल होगा। इस फेडरेशन के ऊपर ऑल इंडिया यूनियन कायम होगी, जिसके उस मरकज़ी सतह पर दिफा, उमूर ख़ारजा और मवासलात के जो शोबे होंगे, तमाम फेडरेशन की दस्तूर साज असम्बली सिर्फ एक ही होगी, जिसके नुमाइंदों का इंतखाब सूबाई असम्बली असम्बलियों के मुंतखब शुदा अरकान करेंगे। मुसलमान और सिख अपने इलादा नुमाइंदे अपने इलादा वोट से इलेक्ट करेंगे। हिंदू और बाकी तमाम फ़िरके अपने नुमाइंदों का इंतखाब इलादा वोट से भी कर सकते हैं।